इन्स्टाल दे लेटिस Android 8.1 Oreo Rome on MIA1 हाई फैंस सिधात एर फिर्म टेक्नोबस दॉर्म जैसे कि आप देख पारे है हमारे पास यह एम आ इवन का फोन है आज मैं आपको बताओ को कैसे आप में MIA1 की फोन में इसको अपडेट कर सकते हैं लेटस जो लेक्ट वर्जिन एंडूइड 8.1 Oreo का क्यों आप काफी दिरों से काफी सारे लोग वेट कर रहे हैं कि 8.1 Oreo का रिलीस होई अभी काफी टाम लाइगा उसको रिलीस होने में क्योंकि अभी वह देस्टिंग प्रोसेस पर है बट जो लीक्ट बिल्द है वो निकल चुका है डेवलोपर्स और टेस्टर्स के लिए तो वही मैंने डाउनलोड किया है और वो बिल्कुर स्टेबल है सारी चीज़ेस में काम कर रहे हैं वाइपाई वोल्ट कैमरा हर चीज काम कर रही है मुझे कोई पर्लम नहीं मैं इसको दो दिन से चेक कर रहा हूं तो मैं आपको कैसे आपको इंस्टॉल करना है और कैसे इसको आप असानी से अपने फोन में यूज कर सकते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक दिखेगा ताकि आपको समय में आता है कि आपको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है और कैसे इस 8.1 जो बिल्ड है औरियो का उसको कैसे अपने तो सब्सक्राइब को दिखा देता हूं एक बार अपने सेटिंस पहले में जागे कि हमारे पास जो रूम है वो Android 8.1 हो रही है सिस्टम में जाते हैं हम अबाउट में जाते हैं अबाउट में आप देख पा रहे है मॉडल नंबर माइवन है यह वाला यह वाला Android वसन 8.10 है इसमें जो सिक्योर्टी पैच है वह माई का लेटस्ट है अब देख पार होंगे है माई 5 2018 और जो बिल्ड नंबर है वह है ओप 171019.019.8.59 जो की लेटस्ट बिल है Android 8.1 और यह को तो आपको इसको इंस्टाल करने के दो जीजन दिहां रखनी है पहली बात कि है कि आपके फ चैसे तो इसके जो वीडियु है उसका लिंक जो है डिस्क्रफ्ष्प्षण में डाल दिया है जहां से अपने फोन के बूट्ट कर सकते हैं और उसको बाद में TW niewकॉसन में कमीरी और ऋंस्टर। कर सिते में आपको दिखा देता हूं कि मैंने अपना फोन जो है उसका बूट लोटर जो है उनलोग करका है डेवलोपर आप्शिंस में आपको दिखाता हूँ कि यह देखिए जो विम अनलॉकिंग का जो बटन है वो हमारे ग्रेया उठाय यानि कि इनेबल डिसिवल नहीं हो सकता है डैट मिन्स कि हमारे जो फोन का बूट लोट जो है अनलॉक हो रुक है अनलॉक करना बहुत एसी है सिर्फ आपको एक कमांड रन करनी है फास्पूट के वाद आप टी डी डी घट कर से हैं उसके बाद इस रूप को अपने फोन में इस टॉल कर ते हैं इस रूं का जो लिंक है वह नहीं डिस्क्रिशन में डाल दिया है जहां से आप इसको डाउनलोग कर से से मैं आपको दिखाया दता हूँ फाइल इस प्रोग्रम में जाके कि हमने इस राव रोम को सेव कर लिया है फाइल से इंटरनल स्टोरेज यह देखी यह वो फाइल है एट पॉइंट फाइव ने वर्श इस फाइल को आपने सिर्फ टीडेवलू कस्टम रिकवरी के तुरू फ्लेश करना है तो अई चीज और बता देता हूँ मैं आपको इससे पहले अपने फोन का बैक अप जरूर ले लें क्योंकि आपको इसमें क्लीन इंस्टॉल करना पड़ेगा और आपके डाटा वगरा है अप्लिकेशिश वगरा है वो सेफ रहेंगे बस एप्लिकेशिश व आप को पहले अपने फोन को पावर आफ कर दिन है जैसे इसी आपका फोन शट्डाउन होता है आपको टीडव, कस्टर प्रिक मोड पर आजाएंगे जैसे आप एप रूप का चटम र्कवरी मोड पर आते हैं आपको वाइफ काश्ट करना है एडवान स्वाइप करना है और और एक रोम की जो फाइल है उसको फ्लेश करना है उसको फ्लेश करने के बाद अब असानी से अपने MIA1 के जो फोन है उसमें Android 8.1 ऊडियो को इंस्टॉल कर पाएंगे और इसको इसली रन कर पाएंगे काफी स्टेबल रोम है कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है जैसे ही आपका जो फोन है TWRP कस्टम रिकवरी मोट पा जाता है आपको कुछ और से ओप्शन देखने को बिलते हैं इंस्टॉल वाइप बैकाप रिस्टोर माउंट सेटिंग्स एडवास्ट और रिबूल तो सबस्से पहले हैं वाइप पे जाना है वाइप पे जाके आपको आप को लोगवा मैं इसके टेच्न कम देखनने को बिलेंगे एड। और इड़ियक करेंगे यहां पी डालवी करें शिञ ओपर बालगा सिस्टम को क्लिकत करेंगे और डाटा को क्लिक करेंगे बंटनेस ड्रॉस को क्लिक नहीं करना है आजर्वाइज में अपने अपने अज तो आपको इन तीनों को स्लेट करके स्वाइब कर देंगे थोड़ी दिर में इतीनों फाइल वाइब हो जाएंगी और उसके बाद आपको कुछ ऐसा ओप्शन देखने मिलता है बैक और रिबू सिस्टम आपको जो होम का बटन है उसको दो आना है अब इंस्टॉल पर जाना ह होगा और थोड़ी देर में आपको अपने फोन को रिबूट करना पड़ेगा उसके बाद अपने माइवन का जो 8.0 पर रन कर रहा है आपने इसको 8.1 और अपडेट कर लिया होगा आप उसके सारे फीचर्स को अपने फोन में यूज कर पाएंगे जह है वाइफाई हो ब्य फोकस करता है तो उसके अप्डेट्स में प्राफ़ेंस नहीं को फ्रॉट करना है सिंपल सा तरीका है कुछ नहीं होता अगर आपको लगता है तो वापस अपने प्रॉणर रोम यूप आप यहां सकते 8.0 पे लेके जा सकते हैं, या पुराने Fastbooter को फ्लेश कर सकते हैं. तो अब यह देख पा रहे हैं, फाइले फ्लेश हो रही हैं, सारी है फाइले फ्लेश हो रही है, बीच में पीछ स्कीन अगर ऑफ हो जाते हैं, आप अनलाउक का बटन दो, खुल सकते हैं. जैसे यह flash हो जाएगा पूरी फॉरी फाइले आपको नीचे एक message लिखा आ जाएगा और नीचे दो option बने आएगे reboot system wipe cache और डालवी cache तो पहले आपको wipe cache डालवी cache करना है और उसके बाद reboot system करना है जैसे फोन सी चुक फजाएगा उसको फिट से अन कर लेना है तो एक पार है हमारा रोम जो फ्लैश हो गया है successfully आप नीचे आप दो option है wipe cache डालवी और reboot system पेने wipe cache डालवी को क्लिक करेंगे swipe to wipe अब reboot system और swipe to reboot system अब जो हमारा फोन बूट हो जाएगा और थोड़ी दिद में जो में रोम इंस्टार्ल किया था उस पर हमारा फोन जो है run करना start हो जाएगा तो इस तरीके से आप जो अपने MIE1 का जो फोन है उसमें Android 1 Android 8.1 orio के रोम को install कर सकते हैं और उसके फायद हो उठा सकते हैं देख पा रहे हैं अभी MIE की स्क्रीन आ चुकी है हमारी और यह बूट कर रहा है देख पा रहे होंगे Android 1 का जो बूट लोगों को स्क्रीन है वो भी हमारे स्कीन पर आ चुकी है अभी थोड़ा सा टाइम लेगा और एकदम से जाप के पास सामने configuration की स्क्रीन होती है जिसमें आपको setup करना पड़ता है अपने फोन को कौन से language चुननी है सेम गर activate करने है Wi-Fi connection स्टार्ट करने है वो सब आपको दिख चाहेंगे और आपने फोन में यह देख पा रहे हैं तो हमारे समने वो स्क्रीन आ चुकी है हम इसको स्टार्ट कर देते हैं अब हम इसको कन्फिगर कर लेंगे बाद में करता हूं आपको दिखा जता हूं नॉमल आप में सेटप कर लूँगा मैं चाहता है कि उनको सेटप करने में और टाइम लगी और वीडियो काफी लबा बन जाया है तो बस अल्मस्ट हमने सेटप कर लिया है और यह हमारा जो फ्लैश हो चुका है हम इसकी ब्राइटने सोड़ी से कम कर देता हूं आप मैं सेटिंस मे 1 एंड्रोइड वजन 8.1.0 सिक्यूर्टी पैज हम बाई 2018 का है और बेल नंबर ओपीम 1.171019.019.8.5.9 चो कि लीडिस बिल्ड है इस त्राइम पे और यह का तो इस तरीके से असानी से अपने फोन में जो अप्डेट कर देते हैं 8.1.0 के साथ तो दोस्तों उमीद करता हू आपको हमारा आज का यह वीडियो पसंद है का मैं रोज आपके लिए हिंदी में ऐसे वीडियो लाता हूँ और काफी महनत लगती है इस वीडियो इसको बनाने में और और अच्छी तरीके से आपके प्रेजिट करने के लिए तो प्लीज मैं चाहता हूँ कि आप हमारे चैन सॉल्व करने के लिए तो इसी के साथ आप वीडियो को क्लॉज करते हैं तो चलिए टेक केर एंड बबाए सब्सक्राइब कीजिए टेकनोबस.net चैनल को और बेल आइकन को तुबाना ना भूले ताकि सबसे पहले लेटेस टेक अपडेट्स आपको मिल सकें झाल को तुबाए टेकन क कीजिए तो यड बेलोग टेकन कीजिए लेसी आपको मिल सकें झाल झाल